हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने PS AFFAIRS YouTube channel में। जैसे कि हमने पिछले पार्ट में देखे थे विश्व के कुछ प्रमुख सागर, और जिसके अंतर्गत हमने asia के कुछ प्रमुख सागर देखे थे। आज हम दूसरे पार्ट में asia से आगे बढ़ते हुए africa होते हुए हम europe के कुछ प्रमुख सागर देखेंगे। लेकिन उससे पहले एक बार हम दोबारा से देखते हैं कि हमको कितना याद है पिछले वाले सेक्शन से। तो मैंने आपको बताया था सबसे पहले कारा कारा सागर, ये यहाँ पर था आपका कारा सागर, और इसके बाद आता था आपका लापतेव सागर। आप देख सकते हैं जूम इन करके, ये है आपका कारा सागर। ये है कहाँ पर, आप एक बार, ये अपना प्यारा भारत, और आप ऊपर चले जाइए रशिया। रशिया में ये आर्कटिक महासागर के अंतर्गत आता है आपका कारा सागर। इसके बाद थोड़ा आगे बढ़ोगे आप तो आपको मिलेगा लापतेव सागर, और थोड़ा आगे बढ़ोगे तो आपको मिलेगा आपको ईस्ट साइबेरियन सागर। और मैंने आपको बताया था एक सागर, वो था चुक्ची सागर। इसके बाद शुरू हो जाता है आपका प्रशांत महासागर, और उसके अंदर आता है आपका बेरिंग सागर। ये आपने देखा, तो देखिए लाइन से है ये कारा, ये है कारा सी, उसके बाद आपका लापतेव, ये रहा आपका कारा, फिर लापतेव, फिर आपका ईस्ट साइबेरियन, फिर आपका चुक्ची, और जब आप नीचे आएंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर बेरिंग सागर, ये आपका बेरिंग सी। और इसके बाद ये आपको दिख रहा है, ये जो, ये भी africa ही है, ठीक है, याद रखिएगा africa कामचाटका प्लेट्यू है ये। ये जो आपको पार्ट दिख रहा है ये, आप इसको जूम इन कर सकते हैं, कामचाटका ये लिखा है, लिखा भी यहाँ पर। और ये जो आप देख रहे हैं europe, सॉरी रशिया, ये रशिया ही है, और ये रशिया का कामचाटका प्लेट्यू। इसके बाद ये देखिए आप सी ऑफ ओखोत्स्क, जब आप नीचे आएंगे इसमें तो आपको दिखेगा ये जापान, और ये जापान का आपका ये दिख रहा है आपको, ये सी ऑफ जापान। ये सी ऑफ जापान आप देख सकते हैं, तीन देश हैं इसके, तीन नहीं माफ़ कीजिएगा चार देश हैं, एक नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, ये आपका जापान और ये चाइना। जब आप इससे नीचे आओगे तो आपको मिलेगा येलो सी। मैंने देखा ये मंगोलिया के बिल्कुल लगभग पैरेलल में है येलो सी। इसके नीचे आपको दिखेगा ईस्ट चाइना सी, फिर ये आपको एक आइलैंड नुमा देश दिखेगा, कुछ देश इसको देश नहीं मानते वैसे तो, इसका जो नाम है ताइवान। और इससे नीचे आप तो आओगे तो आपको मिलेगा साउथ चाइना सी। ये जो आपको दिख रहा है ये आपका साउथ चाइना सी है। यहाँ पर ये पार्सल आइलैंड्स काफ़ी न्यूज़ में बने रहते हैं। फिर पड़ोस में आप देख सकते हैं ये मनीला फिलीपींस की जो राजधानी है ये है। और आप और नीचे आएंगे तो आपको साइड में आते हुए देखिएगा ये है सुलू सी। मैंने आपको बताया था ये है सुलू सी और ये आपका फिलीपींस रहा। इसके नीचे आप देखेंगे तो आपको मिलेगा सेलेबस सी। और जब आप नीचे बढ़ोगे तो मेन जो आपको सी है वो है आपका बांदा सी, सुलू, सेलेबस और बांदा, ठीक है। जब आप और नीचे आएंगे तो आपको ये दिखेगा तिमूर सी। तो आपको मैं जल्दी से ये बता देता हूँ, देखिए सुलू जो आपका है वो फिलीपींस और एक साइड से आपका इंडोनेशिया या आप, आप क्या माफ़ कीजिए मलेशिया से लग रहा है। ये आपका ये है जो ये पार्ट है ये मलेशिया का है और ये एक छोटा सा देश है। आपको मैं एक बार जूम आउट कर दूं, ये देखिए आप देख रहे होंगे छोटे छोटे प्लेट्यू, छोटे छोटे आइलैंड्स। ये एक, एक यहाँ से लेके ये आइलैंड है, ये इंडोनेशिया है और ये भी इंडोनेशिया का ही पार्ट है। जबकि इस आइलैंड का, इस पूरे आइलैंड का नाम, इस ये पूरा आइलैंड जो है इसको बोर्नियो आइलैंड कहते हैं। बोर्नियो, ये है आपका बोर्नियो आइलैंड। और इस बोर्नियो आइलैंड में तीन कंट्री एग्जिस्ट करते हैं। एक आपको दिख रहा है इंडोनेशिया और एक कंट्री है मलेशिया। ये जो पार्ट है मलेशिया है, ठीक है, ये सही से कर दें। ये जो आपको बॉर्डर दिख रहा है ये मलेशिया है, ये लगभग इधर से आपका बचा के, और एक ये छोटा सा जो कंट्री है वो है बोर्नियो। वैसे जो ओरिजिनल मलेशिया है वो यहाँ पर है और ये आपका एक सिंगापुर है, ठीक है। तो हम चल रहे थे कहाँ से, एक बार दोबारा से देख लेते हैं। सी ऑफ ओखोत्स्क, उसके नीचे आया आपका सी ऑफ जापान, फिर आपका येलो सी, फिर ईस्ट चाइना सी, उसके नीचे आया आपका साउथ चाइना सी, फिर आया आपका सुलू सी, यहाँ पे ये सुलू सी, फिर आया आपका सेलेबस, फिर आपका बांदा और फिर नीचे है ये तिमूर सी। अगर आप थोड़ा नीचे जाएंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ, ये तस्मानिया है और यहाँ पे है तस्मान सी, ठीक है। अब दोबारा लौटते हैं हम इंडोनेशिया की तरफ ही, और ये इंडोनेशिया का एक आइलैंड है जावा आइलैंड, और उसी के पास में आप ये सी देख सकते हैं जावा सी। आपको मैं बताता चलूँ, इंडोनेशिया की जो राजधानी है जो है जकार्ता, वो भी जावा आइलैंड पर ही सिचुएटेड है। लेकिन अभी रिसेंट में current में एक बात बनी हुई थी कि ये आइलैंड डूब रहा है और इसकी राजधानी डूब रही है, तो इंडोनेशियन गवर्नमेंट ने ऐसा सोचा है कि ये ईस्ट कलीमंतान पे अपनी जो कैपिटल है उसको शिफ्ट करेंगे जकार्ता से यहाँ पर। और ईस्ट कलीमंतान कहाँ है, तो ईस्ट कलीमंतान आपके बोर्नियो आइलैंड पे है।
और बोर्नियो आइलैंड में कितने कंट्रीज़ हैं? तो बोर्नियो आइलैंड में तीन कंट्रीज़ हैं। सबसे ज़्यादा पार्ट है जो इंडोनेशिया के बाद, उसके बाद मलेशिया, और जो सबसे छोटा कंट्री है जो कि सिर्फ और सिर्फ इसी आइलैंड पे है वो है ब्रुनेई। अब चलिए बढ़ते हैं दोबारा सी की तरफ, जावा सी। जब हम जावा सी से निकले तो यहाँ पे आया अंडमान सी, क्योंकि ये है अंडमान निकोबार आइलैंड और ये भारत के हैं, और ये है अंडमान सी। जब अंडमान सी के आगे बढ़े तो आपको मिलेगा बंगाल की खाड़ी या फिर bay of Bengal. Bay of Bengal के बाद एक ये सी है, इतना वैसे जनरली कारण क्या है, यहाँ पे लक्षद्वीप आइलैंड है तो लक्षद्वीप सी बोलते हैं इसको। जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको मिलेगा एक गुल्फ ऑफ मन्नार भी कहलाता है, फिर यहाँ पे ऊपर गुजरात की तरफ गुल्फ ऑफ कच्छ है। अब आगे आपने देखा ये है मेन चीज़, ये है अरेबियन सी, जहाँ पर कि भारत की दो प्रमुख नदियाँ नर्मदा और ताप्ती आकर गिरती हैं। ठीक है, जब आप आगे बढ़ोगे तो आप जाओगे africa की तरफ। africa की तरफ जाने से पहले हम थोड़ा ऊपर जाते हैं। ये है आपका ओमान, और ओमान के पास में है गल्फ ऑफ ओमान। ये आप देख सकते हैं गल्फ ऑफ ओमान। ओमान की राजधानी मस्कट है और ये है गल्फ ऑफ ओमान। और ये आपका देख सकते हैं पर्शियन गल्फ है। अरब सागर कहने का मुख्य कारण यही है क्योंकि अरेबियन कंट्रीज हैं, आप देख सकते हो ये अरेबियन कंट्रीज के आसपास लग रहे हैं। नीचे की तरफ आएंगे तो ये आपको मैं दिखाता चलूँ, ये है africa, ये आपका है africa, ये जो पार्ट है africa. तो africa को जूम आउट करेंगे, जूम इन करेंगे तो africa में ये है गुल्फ ऑफ अदेन, अदेन की खाड़ी, और उसके जब आप अंदर की तरफ बढ़ोगे तो आपको मिलेगा लाल सागर या रेड सी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है रेड सी। यहाँ तक हमने बात पिछले जो सेशन था उसमें कर ली थी। अब जो आज हम करेंगे वो हम करेंगे जो आपका यूरोपियन कंट्रीज है वहाँ से। तो जो सबसे पहले हम जो शुरुआत करेंगे वो करेंगे, ये कारा हो चुका था ब्रेंट सी, ब्रेंट सी से, ठीक है। ये देखिए कंट्रीज़ के नाम भी आपको बताता चलूँ, ब्रेंट सी और ये उसके बाद है आपका नॉर्वेजियन सी। एक बार आप जूम आउट कर लीजिए, यह है europe, ये है अपना प्यारा भारत। और जब आप यहाँ से जाओगे तो ये देखिए ये आपका आ गया फिनलैंड, ये है फिनलैंड। फिनलैंड के ऊपर जो एक सी है वो है आपका ब्रेंट सी। और इस साइड में तो आपको पता ही होगा कारा सी है। ये है ब्रेंट सी। ब्रेंट सी के जब आप थोड़े इस साइड बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा नॉर्वेजियन सी। नॉर्वेजियन सी क्योंकि नॉर्वे के पास में आसानी से आप याद कर सकते हो। अब थोड़ा नीचे आइए ब्रेंट सी से, ये मिलेगा आपको वाइट सी। ये जो आपको दिख रहा है ये है वाइट सी, नॉर्वेजियन उस साइड था, और ये है आपका वाइट सी, लगभग आपका रशिया से लगा हुआ है ये।
इसके बाद हम वाइट सी से नीचे बढ़ेंगे और ये है गुल्फ ऑफ बोथनिया। ये आप स्वीडन और फिनलैंड के बीच में देख रहे हैं, एक खाड़ी है और इसका नाम है Gulf of Bothnia. Gulf of Bothnia के नीचे आएगा आपका बाल्टिक सी। आप देख सकते हो ये है आपका बाल्टिक सी और बाल्टिक कंट्रीज भी बोलते हैं इनको, इसी वजह से इसका नाम है, मतलब इसी वजह से ये कंट्रीज बाल्टिक कंट्रीज कहलाते हैं। कारण क्या है, यहाँ पर पड़ता है बाल्टिक सी। मतलब सबसे पहले आप एक बार जल्दी से हम देख लेते हैं, सबसे पहले क्या था, सबसे पहले था बैरेंट सी, नीचे आया, सबसे पहले आपका था, ये आप थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं, सबसे पहले बैरेंट सी, फिर ये आपका वाइट सी, फिर आपका आया ये गुल्फ ऑफ बोथनिया और फिर आया आपका बाल्टिक सी। ठीक है, लगातार थ्री बी है, Barents, White Sea, Gulf of Bothnia, फिर आपका बाल्टिक सी। और बाल्टिक सी आप देख सकते हो किस किस कंट्रीज़ के आसपास है। तो लेकिन कंट्रीज सारे बाल्टिक कंट्रीज नहीं कहलाते, ये तीन जो कंट्रीज हैं आपके एस्टोनिया, लातविया, लिथुनिया, और एक ये आपके बाल्टिक कंट्रीज कहलाते हैं। और जबकि बाल्टिक सी किस किस कंट्री, कौन सा कंट्री इसके आसपास पड़ता है, तो देखिए पोलैंड जिसकी राजधानी वॉर्सो है, फिर आपका जर्मनी रहा, डेनमार्क रहा और स्वीडन, ये सारे के सारे आपके बाल्टिक सी के आसपास हैं, और फिनलैंड। अब बढ़ते हैं आगे। आपने स्वीडन, नॉर्वे का नाम सुना भी होगा और उसका सबसे बड़ा कारण है नोबेल प्राइज़ की वजह से आपने शायद सुना हो इसका नाम। स्वीडन में सारे नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं एक्सेप्ट शांति का नोबेल पुरस्कार के अलावा, क्योंकि शांति का जो नोबेल पुरस्कार है वो दिया जाता है नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में, और सारे के सारे जो नोबेल पुरस्कार हैं जो शांति को छोड़कर वो आपके स्वीडन के स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। और स्वीडन ये एक सिपरी की रिपोर्ट भी आती है, वो भी स्टॉकहोम करके है आपकी एक रिपोर्ट, वो भी यहीं से लॉन्च होती है, रिलीज़ होती है, माफ़ कीजिएगा। तो अब आपने ये देख लिया, ऊपर से पढ़ते चले आप, बाल्टिक बैरेंट सी, फिर आपका वाइट सी, फिर आपका गुल्फ ऑफ बोथनिया, फिर आपका बाल्टिक सी, और अब जब आप बाहर की तरफ निकलेंगे तो आपको मिलेगा नॉर्थ सी। तो जो आपके मैंने बताया था स्वीडन में आपके मोस्टली नोबेल पुरस्कार मिलते हैं एक्सेप्ट शांति। अब यहाँ पे देखिएगा आप, ये बाल्टिक सी मैंने आपको बता दिया, इसके बाद आपका आएगा नीचे ये नॉर्थ सी। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कौन सी कैनाल, कौन सी नहर बाल्टिक सी और नॉर्थ सी को जोड़ती है। तो दोस्तों एक ये देश पड़ रहा है आपको जर्मनी, ये जर्मनी है, और जर्मनी के पास यहाँ पर ये आप देख रहे हैं के I L कील, एक कील कैनाल बनाई है जो कि बाल्टिक सी को आपके कील कैनाल बाल्टिक सी को आपके नॉर्थ सी से जोड़ती है। बढ़ते हैं आगे। ये यूके, ये आपका इंग्लिश चैनल है। इससे आगे बढ़ते हैं तो ये आपको एक कंट्री दिख रहा होगा फ्रांस। फ्रांस के ये चीज़, ये है Bay of Biscay, Bay of Biscay, B O B आप कर सकते हो बैंक। तो आपका बे ऑफ बिस्के, फिर ये आपका है स्पेन, पोर्टुगल, ये एक स्ट्रेट एक जगह है जिब्राल्टर, ये हम जानेंगे जब हम africa देखेंगे। तो यहाँ से आ जाते हैं आगे। अब आता है इम्पोर्टेंट एक जो आपको दिख रहा होगा इटली, आपको दिख रहा होगा टायरेनियन सी। इटली के एक तरफ टायरेनियन सी है और एक तरफ है एड्रियाटिक सी। याद रखिएगा इटली के एक तरफ टायरेनियन सी है, ये टायरेनियन है, और ये है एड्रियाटिक सी। टायरेनियन और एड्रियाटिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा पूछा जा सकता है इटली किन दो देशों के बीच, किन दो सागरों के बीच में स्थित है, तो टायरेनियन और एड्रियाटिक। आपको चार ऑप्शन दे रखे हो सकते हैं कि आपको दे दिया एजियन, आयोनियन या एड्रियाटिक, टायरेनियन या एड्रियाटिक, आयोनियन, इस तरीके से आपको दे दिया होता है। आपको चूज करना होगा करेक्ट, तो आपका आंसर क्या होगा, एड्रियाटिक और टायरेनियन, इन दोनों के बीच में इटली है। इटली की राजधानी आपको दिख रही है ये रोम, और ये आपको नीचे आइलैंड दिख रहा है सिसिली, यहाँ पे कई सारे ज्वालामुखी आपने। तो अब बढ़ते हैं हम आगे। ये है आपका ग्रीस, ये देख लिया आपने इटली, इटली के बाद ग्रीस। ये भी सेम एक तरह से मिरर लग, मिरर कॉपी लगता है बिल्कुल ही, जैसे इटली के दो, इटली दो seas के बीच में ब-, हैगा, एक एड्रियाटिक और टायरेनियन, वैसे ही ग्रीस भी एक तरफ से एजियन सी और एक तरफ से आयोनियन सी के बीच में स्थित है, एजियन सी और आयोनियन सी। तो और इसके बाद ये आप देख रहे होंगे ये एक कंट्री है टर्की। एजियन सी के से जब आप निकलोगे इस साइड में तो आपको मिलेगा सी ऑफ मरमरा। ये जो आप सी देख रहे हो ये है आपका सी ऑफ मरमरा। और जब आप ये बड़ा वाला पार्ट देख रहे हो ये है आपका ब्लैक सी, ये है आपका सी ऑफ मरमरा और ये है आपका ब्लैक सी। और जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको मिलेगा सी ऑफ अजोव। ये जो आप देख रहे हैं ये वाला सी ऑफ अजोव। तो आप इसे बहुत आसानी से याद कर सकते हो। पहले तो ये देख लीजिए एक है कहाँ पर, एक साइड ये टर्की है, एक साइड ये ग्रीस। ग्रीस ये तो आपका था, अरे ये क्या हुआ, ये तो ढूँढने ही लग गया। हाँ, एक साइड ये आपका था आपका Aegean sea, sea of Marmara, black sea और एजोव सी। तो मार्मरा देखिएगा टर्की और बुल्गारिया दो साइड से, और जो आपका ब्लैक सी है ये Bulgaria, Turkey, Georgia, Ukraine, Moldova, Romania, और जबकि ये है आपका इसको आप कह सकते हैं ये आपका अजोव सी। तो आप इन तीन सी को तो बहुत आसानी से याद कर सकते हो, M B A, Marmara, Black Sea और अजोव सी। ठीक है, यहाँ तक की बात हो गई। तो ये थे आपके इम्पोर्टेंट seas जो आपके europe में आते हैं। तो एक बार दोबारा से जल्दी से ऊपर से देख लेते हैं। बैरेंट सी, उसके बाद ये आया आपका वाइट सी, फिर आपका आया इसको छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा, ये आया आपका बैरेंट सी, फिर आया आपका वाइट सी, फिर आया आपका गुल्फ ऑफ बोथनिया, फिर आया आपका बाल्टिक सी। और बाल्टिक सी को जोड़ते हैं की, कील कैनाल की मदद से, और ये आपका आया नॉर्थ सी। नॉर्थ सी के बाद जब आप आगे बढ़ेंगे तो आपको ये मिलेगा बे ऑफ बिस्के, ये आपका है बे ऑफ बिस्के। फिर आप आए इटली के पास, एक तरफ एड्रियाटिक सी और एक तरफ था आपका टायरेनियन सी। फिर ये आपका ग्रीस है और ग्रीस के एक तरफ एजियन सी और एक तरफ आपके ग्रीस के आयोनियन सी। फिर आप जब आगे बढ़ेंगे, यहाँ से आगे बढ़ेंगे तो आपको ये जो पार्ट दिख रहा है ये है आपका सी ऑफ मारमरा, फिर आपको मिलेगा ब्लैक सी और फिर लास्ट में मिलेगा आपको सी ऑफ अजोव। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट seas जो कि आपके europe में आते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक क्लियर है। अब हम एक बार इस इसको रिवाइज कर लेते हैं, हमने क्या क्या पढ़ा। तो आपने ये था जो आपने ये देखा था, ये क्या था, ये आपका था बैरेंट सी। फिर जो आपने ये वाला पढ़ा है ये क्या था आपका, ये था आपका वाइट सी। और ये स्वीडन, ये आपको दिख रहा है स्वीडन, और ये है नॉर्वे। इन दोनों के बीच में हमने क्या पढ़ा था, गल्फ ऑफ बोथनिया। जब हम नीचे आए थे यहाँ पर तो एस्टोनिया, लातविया, लिथुनिया के पास मैंने बताया था आपको तीन कंट्री है, इनको बाल्टिक कंट्री कहा जाता है। तो ये था आपका बाल्टिक सी। और ये बाल्टिक सी के बाद आपको मैंने कैनाल बताई थी जिसका नाम क्या था, कील कैनाल। ये जर्मनी में पड़ती है। ये कील कैनाल बाल्टिक सी और जो दूसरा कौन सा है आपका, नॉर्थ सी से जोड़ती है। ये आपका यूके है। तो इसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो ये आपका फ्रांस था। फ्रांस में ये कौन सा था, ये था Bay of Biscay, Bay of Biscay. जब आप नीचे की साइड आए तो आपको क्या मिलता है, तो ये आपको मिला एक कंट्री, इसका नाम है इटली। इटली के एक तरफ था एड्रियाटिक सी और एक तरफ था टायरेनियन सी। ठीक है, एक बार हम और जूम आउट मैप देख लेते हैं नीचे की साइड में, एड्रियाटिक और टायरेनियन।
इसके बाद आप ये है ग्रीस। ग्रीस के एक साइड जो सी था उसका नाम था एजियन सी और दूसरी साइड जो था वो था आयोनियन सी। जब हमने कहा आगे की तरफ बढ़ते हैं टर्की की तरफ, टर्की की तरफ जब हम बढ़े तो ये आपको मिला sea of Marmara, M B A था ब्लैक सी और ए से था सी ऑफ अजोव। आप आसानी से याद कर सकते हैं, कोई भी मुश्किल नहीं है मेरे ख्याल से इसमें। तो ये रही आपके asia और europe के प्रमुख जो सागर हैं उनकी वीडियो आप बहुत आसानी से याद रख सकते हैं इनको, क्योंकि एक सीरीज से बताया था। और अगर भी अभी भी आपको एक डाउट है तो एक बार हम दोबारा से करके देख लेते हैं europe के कुछ सी। ये था आपका बैरेंट सी, बैरेंट सी के बाद आपका था ये वाइट सी, वाइट सी के बाद जो आपका ये आपका बैरेंट सी के बाद ये कौन सा कंट्री था, तो यहाँ पर स्वीडन था, ये आपका स्वीडन कंट्री था ना। उसके बाद जब आप स्वीडन और ये नॉर्वे, उसके बाद जब आप नीचे की तरफ आए थे तो आपको कौन सा मिला था, तो हमको मिला था ये इस तरीके से आपका एक जो सी आया था उसका नाम था बाल्टिक सी। बाल्टिक सी एक कैनाल से रुका हुआ था, मतलब मिल रहा था, जिसका नाम था कील कैनाल, कील कैनाल। और ये जो आपको जो बाल्टिक सी आपका ज्वाइन कर रहा था किस सी को, नॉर्थ सी को। बाल्टिक सी आपका नॉर्थ सी से मिल रहा था कील कैनाल की मदद से, नॉर्थ सी। और साइड में यहाँ पे तो आपने देखा होगा अलग कंट्री था यूके। नॉर्थ सी के जब आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे एक फ्रांस था, फ्रांस के पास में जो सी था वो था बे ऑफ बिस्के, फ्रांस के पास में बे ऑफ बिस्के। जब आप और आगे बढ़े तो आपको मिला था टायरेनियन सी इटली के साइड में, और एक तरफ एड्रियाटिक सी। जब और आप आगे बढ़ते हैं तो आपको मिला था ग्रीस। ग्रीस के दोनों साइड में कौन सा था, एक साइड में था आयोनियन सी, एक साइड पे था आपका एजियन सी। फिर जब आप और इस साइड में रहे, ईस्ट की तरफ बढ़ते हैं तो आपको मिलता है मार sea of Marmara, Black Sea और फिर सी ऑफ अजोव। एम बी से मैंने बताया भी था, आप याद कर सकते हो उसे। तो अभी भी अगर आपको डाउट हो तो एक बार हम और कर सकते हैं इसको। तो देखिए सबसे ऊपर था आपका बैरेंट सी, बैरेंट सी से नीचे आए, ये आपका सबसे ऊपर था बैरेंट सी। जब बैरेंट सी से नीचे आए तो मिला आपको white sea, Barents sea, white sea. फिर जब आप इससे आए तो आपको मिला बाल्टिक सी।
बाल्टिक सी कील कैनाल से जुड़ा हुआ था, किस सी से? नॉर्थ सी से। बाल्टिक सी कील कैनाल से नॉर्थ सी से जुड़ा हुआ था। इसके बाद ये नॉर्थ सी, इसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो फ्रांस की तरफ आपको मिलेगा बे ऑफ बिस्के। आप आगे बढ़े, ये इटली था, एक तरफ एड्रियाटिक मतलब पूरब में एड्रियाटिक और पश्चिम में आपके टायरेनियन सी। फिर आपको मिलता है ग्रीस, पूर्व में इसके मिलेगा आपको एजियन सी और पश्चिम में आयोनियन सी। फिर जब आप आगे बढ़ेंगे तो आपको ये तुर्की की साइड मिलेगा एक सी जिसका नाम है सी ऑफ मार्मरा। फिर आपको मिलेगा ब्लैक सी और फिर अजोव सी। तो बहुत ही आसान है, आप एक बार ऐसे करके देखिएगा, मैप में लगा के देखिएगा, आप आसानी से कर सकते हैं इसको। और thank you for watching.